हेलो स्टूडेंट्स, कक्षा 9वीं के सभी विद्यार्थियों का स्वागत है। देख सकते हैं क्लास 9th सेट बी का आपका पूरा सॉल्यूशन देखने वाले हैं, इंग्लिश का अभ्यास प्रश्न पत्र का, है ना। पूरा 75 नंबर का पेपर इस वीडियो में कंप्लीट करवा दूंगा, हर एक क्वेश्चन का, एक से लेकर के 16 तक के सभी प्रश्नों के उत्तर। देखिए कुछ इस प्रकार से आपका पेपर है और आपको सभी क्वेश्चन के आंसर बिल्कुल सही बताऊंगा। देखिए सबसे पहले देख सकते हैं क्वेश्चन आपको दिए गए थे, ये पैसेज आपको पढ़ना था जो कि आपका 5 नंबर का था, है ना। इसलिए इसी प्रकार से दूसरे नंबर का ही क्वेश्चन है। पहले नंबर का क्वेश्चन इसमें पूछा गया है, what is the primary purpose of student life, है ना। कोई ऑप्शन दिए गए हैं ए बी सी डी, है ना, चार ऑप्शन दिए गए हैं। फर्स्ट का ऑप्शन नंबर बी आप सही लगाएंगे, to learn and acquire education, है ना। इसे पढ़ने के बाद ये क्वेश्चन बिल्कुल राइट रहेगा क्योंकि आपको इसी में जो है ये देखने को मिल जाएगा, है ना। तो चलिए मिलते हैं अगले क्वेश्चन में। According to the passage what contribute to a students identity in society, तो आंसर क्या रहेगा आपका? आंसर आपका रहेगा बी नंबर, दूसरे का बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, मोरल वैल्यूज, है ना, इसका राइट आंसर लगाएंगे मोरल वैल्यूज। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, 3 नंबर की ओर। According to the passage why is student life often considered the best life, है ना। ऑप्शन दिए गए हैं because it provides more fun, because it involves fewer academics activities. Answer है आपका थर्ड का सी नंबर का option, because it provides opportunities for growth and learning, ये लगाएंगे आप सही इसका आंसर। इसके बाद 4 नंबर का प्रश्न है, according to the passage education and learning never end, true या फॉल्स पूछा गया है, तो ये आपका जो है वो ट्रू हो जाएगा, है ना। ये ट्रू आप इसका आंसर लगाएंगे, ट्रू, है ना, बिल्कुल सही रहेगा। According to the passage education and learning never end, है ना, तो ये रहेगा आपका। What is the synonym for dis-, distinct, है ना, as used in the passage, है ना। डिस्टिंक्ट का आपसे क्या है, डिस्टिंक्ट का आपसे सिनोनिम पूछा गया है, है ना। तो यहाँ पे आपका जो है बी नंबर का ऑप्शन क्लियर है, इसका राइट आंसर रहेगा, है ना। तो ये आप आंसर लगाएंगे इसका बी नंबर का। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर 2 दिया गया, देखिए तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि यहाँ तक हम अपने 5 नंबर का जो है पेपर कंप्लीट करवा चुके हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 2 में इसी प्रकार से पैसेज था, चलिए इसके क्वेश्चन देख लेते हैं, सभी के आंसर बताता हूँ। देखिए तो यहाँ तक आपका पैसेज दिया गया था, इसके क्वेश्चन पूछे गए, इसमें 4-5 क्वेश्चन पूछे गए थे, ये भी 5 नंबर का है आपका, है ना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि आपकी वार्षिक परीक्षा जो है 6 मार्च से स्टार्ट है। हम आपकी तैयारी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देंगे, पेपर देंगे, तो आपको सब्सक्राइब कर लेना है। देखिए पहला क्वेश्चन आपका दिया गया है, the supporters of the city life are of the life are of the opinion that it is. Option दिए गए हैं charming, glamorous, comfortable, all of these. Answer रहेगा फर्स्ट का आपका, सेकंड का फर्स्ट का डी, ऑल ऑफ दीज, है ना। तो ये आप लगाएंगे आंसर इसका। बढ़ते अगले क्वेश्चन की ओर। यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन दिया गया है, ये drawback of the village life can be. Answer option दिए गए हैं birds, birds chirping, simple life, fresh air, limited facilities than cities, है ना। तो आंसर आपका रहेगा सेकंड का डी नंबर ऑप्शन लगाएंगे, लिमिटेड फैसिलिटीज देन सिटीज, है ना। इसके बाद है आपका थर्ड नंबर का क्वेश्चन देख सकते हैं, the hustle and bustle of city life means. Option 4 दिए गए हैं, आंसर रहेगा आपका तीसरे वाले का यहाँ पे सी नंबर का ऑप्शन आप राइट आंसर लगाएंगे, the city life is full of interesting activities. इसके बाद आपका चार नंबर का question, according to the passage it is always easy to get a glimpse of the sky in cities every day, true या फॉल्स पूछा गया है। तो चार नंबर का आपका जो बिल्कुल फॉल्स हो जाएगा, ये रहेगा आपका फॉल्स, इसका सही फॉल्स चार के उत्तर में लिखेंगे, है ना। इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। पांचवें नंबर का दिया गया है the synonym of mundane as used in the passage, है ना। तो आपसे म्यूंडेन का यहाँ पे क्या पूछा गया है, सिनोनिम पूछा गया है। तो ये सारे ऑप्शन दिए गए हैं, extra ordinary, typical, routine, interesting. इसका आंसर जो है आपका रूटीन नहीं, इंटरेस्टिंग रहेगा, है ना। पांचवें नंबर का आपका इंटरेस्टिंग, डी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर रहेगा, है ना। इसके बाद तीन नंबर का प्रश्न आपका आता है, यहाँ पे देख सकते हैं सेक्शन बी स्टार्ट हो चुका है, राइटिंग सेक्शन, है ना। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो जल्दी से, Telegram ज्वाइन कर लेना। देखिए तीन नंबर का क्वेश्चन दिया गया आपको, ये सारा आपका पैसेज है, इसका क्या करना है आपको, फॉलोइंग मेक नोट्स, आपको नोट्स बनाने हैं और आपको एक सुटेबल जो है टाइटल, ये रहेगा आपका कंप्लीट आंसर।
टाइटल देना।
तो इसे आप अच्छे तरीके से देख सकते हैं और ये कंप्लीट रहेगा आपका तीन नंबर का, है ना। टाइटल इसका क्या दे देंगे, India is a land of art and culture, है ना। तो ये आप इसका टाइटल दे सकते हैं, फिर इसके बारे में नोट्स बना सकते हैं। तो इस प्रकार से आपका तीन नंबर के प्रश्न का आंसर कंप्लीट हो जाता है। और दो और एक के लिखा है, लिखे हुए आंसर भी देख सकते हैं आप, है ना। इसके बाद देख सकते हैं आपका क्वेश्चन नंबर चार पूछा गया है, you are सीमा शर्मा, आपको क्या लिखनी है, स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट की जो है एप्लीकेशन लिखनी है। स्कूल का नाम यही लिखेंगे जो यहाँ पे दिया गया है, यही नाम लिखना है एप्लीकेशन में, सीमा शर्मा, और ये लिखेंगे आप यहाँ पे स्कूल का नाम। स्कूल का नाम दिया गया है government girls higher secondary school, है ना। तो बरसिया, इस प्रकार से आपको स्कूल का नाम लिखना है। स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट की एप्लीकेशन देख लेते हैं आंसर के साथ। देखिए आपका आंसर जो है स्क्रीन पर दिया गया है, आंसर क्वेश्चन नंबर फोर का दिया गया है। देखिए टू द प्रिंसिपल इसी प्रकार से लिखना है, स्कूल का नाम जो उसमें दिया गया है ना, government girls higher secondary school Barsiya लिख देंगे, स्कूल का एड्रेस यही वही लिखेंगे। इसके बाद आपको ये पूरा कंप्लीट करते हुए चलना है। देखिए ये रहेगा आपका आंसर, और यहाँ पे आप नाम लिखेंगे, उसमें सीमा शर्मा दिया गया है तो वही नाम लिखेंगे, और क्लास डिवीजन रोल नंबर आप लिख सकते हैं। तो इस प्रकार से आप इसका आंसर जो है कंप्लीट जो है कर सकते हैं। ये रहेगा आपका चार नंबर के प्रश्न का उत्तर। इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। पांचवें नंबर का प्रश्न आपका दिया गया है, write an essay on the यानी वन टॉपिक्स, है ना। ये सारे चार टॉपिक दिए गए हैं, इनमें से किसी एक टॉपिक पर आपको क्या है निबंध लिखना है, ऐसे लिखना है। तो हम देख लेते हैं इंपोर्टेंस, इंपोर्टेंस ऑफ ट्रीज, इस पर हम जो देख लेते हैं आपका निबंध देख लेते हैं। देखिए मैंने निबंध यहाँ पे कंप्लीट करके आपका जो है रखा है। देखिए ये आपका कंप्लीटली आंसर इसका दिया गया है, इसे आप देख ही सकते हैं। और यहाँ पे थोड़ी स्क्रीन पर जो है चमक पड़ रही होगी, लेकिन आपको यहाँ पे देखते जाना है, ये आपका सही रहेगा, इसे आप देख सकते हैं आंसर को। और छः हेडिंग्स यहाँ पे बताई हैं, इन्हें अच्छी तरीके से लिख लीजिएगा और ये आपका कंप्लीटली आंसर जो है इसका हो जाएगा पांचवें नंबर के प्रश्न का। इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की और यहाँ पे छः नंबर का आपका प्रश्न पूछा गया था, on the basis of the picture, ये पिक्चर आपको दी गई है, इसके आधार पर आपको कुछ जो पचहत्तर वर्ड्स लिखने हैं ना। तो चलिए देख लेते हैं इसका आंसर छठवें नंबर के प्रश्न का। इस प्रकार से आपको इसका आंसर दे देना है। ये रहेगा आपका छः नंबर के प्रश्न का उत्तर, देख सकते हैं स्क्रीन पर। मैं ऐसे दिखाऊंगा कि आपकी आपको ठीक से दिख जाए ना। तो ये आपका छः नंबर के प्रश्न का जो है उत्तर कंप्लीटली नीचे दिया गया है, पूरा का पूरा उत्तर यही आपको लिख देना है, आपको पूरे अंक मिलेंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो यहाँ से आपका सेक्शन सी स्टार्ट होता है। सातवें नंबर का प्रश्न है, छः तक हम कंप्लीट कर चुके हैं। सातवें नंबर का प्रश्न है, fill in the blanks choosing the correct answer, है ना। तो आपको करेक्ट अल्टरनेटिव्स दिए गए हैं, ये सारे दिए गए हैं, इनमें से यानी फाइव के आंसर आपको करने हैं। देखिए तो हम देख लेते हैं पाँच के आंसर। पहला है आपका fill in the blanks sun rises in the east, आपको इसमें दा आंसर भरना है ना, दा। तो दा कैसे लिखेंगे, दा आपको कैपिटल में टी लिखते हुए लिखना है। इस प्रकार से आप इसका आंसर लिखेंगे the sun rises in the east. इसके बाद सेकंड है बी नंबर का, the bank fill in the blanks some interest for your money, तो गिव्स आंसर इसका रहेगा, गिव्स है ना, ये रहेगा गिव्स, इसको आंसर लगाएंगे आप यहाँ पे गिव्स भरेंगे। इसके बाद है health is fill in the blanks then wealth, तो बेटर आपका आंसर यहाँ पर राइट हो जाएगा, तो आपको इसका आंसर जो है बेटर लगाना है। इसके बाद है आपका अगला डी नंबर का, तो इसे हम स्किप करेंगे क्योंकि आपको कोई पांच करने हैं, तो हम ये कर लेंगे और ये है ना, there is not fill in the blanks water in the pool, तो मैनी वाटर आपका आंसर यहाँ पे मच, मच रहेगा आपका आंसर, मच आएगा वाटर के लिए, है ना, तो मच आपको इसका राइट आंसर लिख देना है। इसके बाद है they fill in the blanks completed their work, तो हैव हैड डिड दिया गया है, तो हैव आप यहाँ पर राइट आंसर इसका लिखेंगे, है ना। तो यहाँ पे आपको क्या भरना है, यहाँ पे आपको हैव इस प्रकार से जो है भर देना है। तो इस प्रकार से आपको सभी के आंसर मैंने बता दिए हैं, ये लगे हुए हैं, आप इन्हें कर लेंगे सातवें की। और इसके बाद आता है आपका आठवां प्रश्न, यहाँ पे डू एस डायरेक्ट दिए गए हैं, एनी फाइव के आंसर आपको करने हैं। तो पाँच नंबर के हैं ये आपके। सबसे पहला प्रश्न दिया गया है ए नंबर का, योर पेन, है ना, इसको आपको रीअरेंज करना है, ये सेंटेंस दिया गया है। तो इसका बनेगा can you, can you give me your pen, है ना। तो पहले कैन लिखेंगे, can you give me your pen, इस प्रकार से। पहले नंबर पे क्या लिखना है, कैन लिखना है, दूसरे पे यू लिखना है, है ना। इसका आंसर मैं लिखा हुआ आपको दिखा देता हूँ तो सही रहेगा। ये देखिए इस प्रकार से यहाँ पे, can me give me your pen, इस प्रकार आपको देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर, ये रहेगा आपका आंसर। ये आठवें के पहले का आंसर है, इसके बाद आठवें के दूसरे का है, तीसरे का है, चौथे का है, आप सभी के आंसर जो है स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। तो इस प्रकार से आपको लिख लेना है, सभी के उत्तर मैंने सामने बता दिए हैं, ये रहेंगे आपके उत्तर और सामने आप स्क्रीन पर देख सकते हैं आठवें के उत्तर आपके कंप्लीट हो जाते हैं। इसके बाद बढ़ते हैं हम सीधे नौवें नंबर के प्रश्न की ओर। यहाँ पर देखिए आपका नौवें नंबर का जो है प्रश्न दिया गया है, देख ही पा रहे होंगे स्क्रीन पर, नौवें नंबर का प्रश्न है। इसमें सारे क्वेश्चन जो है पूछे गए हैं, ऑब्जेक्टिव टाइप आपकी टेक्स्ट बुक से सेक्शन डी आ चुका है। पहला क्वेश्चन इसमें what did the teacher in the real book do, है ना, ये सारे ऑप्शन दिए गए हैं आपको। इसका आपको नौवे का सी सही ऑप्शन लगाना है, पहले का नौवे का, नौवे के पहले का सी आंसर रहेगा आपका। इसके बाद है आपका दूसरे नंबर का what did the grandmother give to Kezia when she was sobbing, इसका आंसर रहेगा a clean hanky, chocolate and ice cream, a toy. Answer रहेगा आपका ए नंबर का ए क्लीन हैंकी, है ना। बी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर लगाएंगे ए का, है ना, मतलब सेकंड का ए नंबर ऑप्शन आप आंसर लगाएंगे। इसके बाद है आपका तीसरे नंबर का, तो क्वेश्चन पूछेगा what did Bismillah refuse to go to the USA, इसका आंसर रहेगा आपका सी नंबर का option because of his love for Banaras and river Gangas, है ना, तो ये रहेगा आपका आंसर। इसके बाद what is bliss for the poet in the poem rain on the roof, इसका आंसर क्या रहेगा आपका, ऑप्शन सारे दिए गए हैं, इसका रहेगा आपका डी नंबर का ऑप्शन, है ना, lying on the bed in a joyful mood, इसका आंसर ये रहेगा आपका डी नंबर का ऑप्शन। इसके बाद आपका दसवें नंबर का प्रश्न दिया गया है जिसमें ए और बी में बटा हुआ है, तो ये वाला देख लेते हैं हम सबसे पहले, ये वाला आपका एक्सट्रैक्ट दिया गया है, इसे पढ़ करके आपको कुछ क्वेश्चन के आंसर देने हैं। तो क्वेश्चन दिए गए हैं, पहले नंबर का क्वेश्चन है why by what age did Einstein not earn to speak, इसका आंसर रहेगा आपका सी नंबर का ऑप्शन, देखिए two and a half years, है ना, तो ये आपका आंसर यहाँ पर राइट हो जाता है दसवें के पहले का सी नंबर ऑप्शन। सेकंड दिया है what did what did Albert's classmates call him, तो ये जीनियस, ब्रदर, ब्रदर बोरिंग, तो ये सारे ऑप्शन दिए गए हैं, तीन तीन ऑप्शन इसमें दिए गए हैं। देखिए तो इसका रहेगा आपका दसवें के दूसरे का सी नंबर का ऑप्शन है ना, ब्रदर बोरिंग, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद what did Einstein love to play with, mechanical toys, friends, plastic toys, तो आपका आंसर रहेगा बी नंबर का ऑप्शन मैकेनिकल टॉयज। इस प्रकार से आपके तीनों आंसर्स के हो जाते हैं बी दसवें के ए के, है ना, ये तीनों आंसर कंप्लीट हो गए। इसके बाद बी नंबर का आता है आपका एक्सट्रैक्ट, इसमें कुछ एक्सट्रैक्ट आपको दिया गया है एक पोएम का, तो इसे पढ़ करके आपको कुछ क्वेश्चन के आंसर देने हैं। क्वेश्चन देख सकते हैं नीचे यहाँ से स्टार्ट होते हैं, तीन क्वेश्चन हैं और तीन नंबर का ये है। तो चलिए देख लेते हैं। The above extract has been has been taken from the poem, है ना, एक किस पोएम से लिया गया है जी एक्सट्रैक्ट जो दिया गया है, the the road not taken, rain on the roof, wind, तो किससे लिया गया है ये बी नंबर का ऑप्शन सही रहेगा, रेन ऑन द रूफ से लिया गया है। इसके बाद है the opposite of the word bliss और इज, तो ब्लिस किसका जो है अपोजिट वर्ड है, तो ब्लिस का, कर्स का, डिजायर का, इसका आंसर रहेगा आपका सी नंबर का ऑप्शन डिजायर, है ना। इसके बाद है अगला question, where do the shadows hover, on pillow, on starry zephyrs, on rainy tears. Third का रहेगा आपका आंसर बी नंबर का ऑप्शन ऑन स्टेरी सेफर्स, है ना, स्फेयर्स, ये आपका राइट आंसर यहाँ पर हो जाता है। इसके बाद ग्यारहवें नंबर का प्रश्न आता है जिसमें आपको ये सारे क्वेश्चन दिए गए हैं सात, है ना। इसमें से क्या करना है आपको एनी सिक्स के जो है आंसर देने हैं। बारह नंबर के कुल प्रश्न है, छः के आंसर देने हैं, यानी कि एक क्वेश्चन जो है दो नंबर का है, है ना। What is a tale book, तो चलिए इनके आंसर जो है हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसके आंसर मैंने लिख करके रखे हैं, ये आपके ग्यारहवें के आंसर रहेगा, ग्यारहवें के पहले का आंसर दिया गया है सामने बिल्कुल स्क्रीन पर, पूरा का पूरा आंसर दिया गया है ग्यारहवें के पहले का। इसके बाद ग्यारहवें के सेकंड का आंसर दिया गया है। देखिए क्वेश्चन आप मिलाते जाइएगा, आप पेपर में मैं आपको दिखा दूँ कि क्वेश्चन जो है आपको मिलाते जाना है। देखिए ये रहेंगे आपके क्वेश्चन, देखिए सेकंड क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन है। देखिए सेकंड और फर्स्ट का आंसर है मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। देखिए ये रहेगा फर्स्ट का, ये रहेगा सेकंड का। चलिए तीसरे नंबर का क्वेश्चन देख लो, who were the people in Kezia family, है ना। तो देख लेते हैं अगला क्वेश्चन आपका, ये रहेगा थर्ड नंबर का, इसका आंसर पूरा कंप्लीट दिया गया है, ये देख सकते हैं। इसके बाद चार नंबर का प्रश्न था आपका आइंस्टीन वाला, देखिए आइंस्टीन का ही क्वेश्चन है चार नंबर का, इसका आंसर देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर जो है दिखाई दे रहा होगा, तो इसको आप आंसर लिख लेंगे चार नंबर में, है ना। इसके बाद बढ़ते हैं पांचवें नंबर के आंसर की ओर। यहाँ पर क्वेश्चन पहले दिखा दूँ मैं आपको, how did the snake change the writer's opinion about himself, है ना। तो ये आपका पांचवें का आंसर आएगा, है ना। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, छठवें क्वेश्चन के आंसर की ओर। यहाँ पे क्वेश्चन पहले दिखा दूँ मैं आपको, यहाँ पे देख सकते हैं, why did the intruder intend to kill Gerard, Gerard, है ना। तो ये आपका आंसर यहाँ पर हो जाएगा छह नंबर के प्रश्न का। इसका आंसर आप इस प्रकार से लिख सकते हैं, पूरा का पूरा आंसर आपका कंप्लीट रहेगा। इसके बाद आपका सातवें नंबर का प्रश्न, उसका आंसर देख लेते हैं। सातवें नंबर का प्रश्न था what difference does the author, है ना। तो ये क्वेश्चन था, इसका आंसर ये रहेगा आपका। तो कोई भी छः आपको करना है, छः कर लीजिएगा, मैंने सातों आपको बता दिए हैं, तो आप कोई छः कर लेंगे तो सही रहेगा, है ना। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आपका बारहवें नंबर के प्रश्न में पूछे गए हैं प्रश्न, है ना। बारहवें का पहले का आंसर देख लेते हैं, बारह के यहाँ पे है, बारह का पहला का, है ना। What should we do to make, है ना, फ्रेंड्स, ये रहेगा आपका बारहवें का आंसर, बारहवें के पहले का आंसर देख सकते हैं आप, हाईलाइट किया है मैंने, बारह के पहले का आंसर है। इसके बाद बारह के सेकंड का आंसर आपकी स्क्रीन पर है, लेकिन मैं क्वेश्चन पहले बता दूं, what did Saint Peter, है ना, एनी टू के आंसर आपको देना है। ये चार नंबर के आपके प्रश्न हैं, है ना, तीन दिए गए हैं इसमें। बारह के सेकंड का आंसर हो जाता है ये। इसके बाद बारह के थर्ड का, बारह के दो करने थे तो दो हो गए, तेरह की ओर बढ़ते हैं।
तेरह की ओर बढ़ते हैं, यानी टू के आंसर देने हैं और तीन प्रश्न दिए गए हैं। पहला क्वेश्चन है why did grandmother decided to take, है ना, तो इसका आंसर देख सकते हैं बारह के पहले का, है ना, ग्रैंड मदर वाले चैप्टर से ये रहेगा आपका कंप्लीट आंसर तेरह के पहले का। इसके बाद बढ़ते हैं तेरह के सेकंड की ओर। तो तेरह के सेकंड का एक क्वेश्चन है आपका, देख सकते हैं, ये आप क्वेश्चन पूरा का पूरा मिला सकते हैं और जो है इसका आंसर जो है आपको यही लिखना है, ये रहेगा आपका आंसर तेरह के दूसरे का। इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, यानी कि चौदहवें नंबर के प्रश्न की ओर, आंसर की ओर, है ना। तो चौदह नंबर के प्रश्न में पूछा गया है चौदह का, देखिए why does the world remember Einstein, है ना, एज ए वर्ल्ड सिटीजन। तो ये आपका आंसर यहाँ पर राइट हो जाएगा चौदहवें नंबर के प्रश्न का, यही आंसर आपको जो है लिख देना है, ये आपका आंसर जो है रहेगा। इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का आंसर आपका दिया गया है, लेकिन पहले मैं क्वेश्चन बता दूंगा आपको। Write the central idea of the rain on the roof, है ना, तो ये आपका आंसर रहेगा। तो सेंट्रल आइडिया आप लिख सकते हैं रेन ऑन the roof पे, ये आपका आंसर कंप्लीटली सामने दिया गया है, देख सकते हैं स्क्रीन पर आपको आंसर दिखाई दे रहा होगा, इसे आप अच्छी तरीके से आंसर जो है लिख लीजिएगा, है ना, ये आंसर रहेगा। इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन के आंसर की ओर। यहाँ पर पहले क्वेश्चन में आपको बता दूं सोलह नंबर का प्रश्न है, डिस्क्राइब द इंसिडेंट, है ना, सोलह नंबर का प्रश्न है ना, इसी का आंसर हमको जो है देखना है। तो चलिए सोलह नंबर के प्रश्न का उत्तर आपकी स्क्रीन पर आ चुका है और इसे आप लिख सकते हैं। तो हम सभी क्वेश्चन का एक से लेकर के, एक से लेकर के सोलह तक के सभी प्रश्नों का आपका उत्तर जो है कंप्लीट करवा चुके हैं। तो चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को कर देना लाइक, और जल्दी ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि आपके जो भी अन्य सब्जेक्ट का पेपर रह गया है कंप्लीट करने के लिए कमेंट बॉक्स में बता देना कि किसका सॉल्यूशन चाहिए, जल्दी ही मिल जाएगा। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।